आप सबी को मेरे नमश्कार, मैं हुआ गिदानली शर्मा और आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज के वीडियो में आज के इस वीडियो में हम जानेगी कि आपका मे का महीना जो है वो क्या गाइन्स लेकर आ रहा है क्या है जो आपको समझने के जरूरत है कैसा कुछ खास चो आपको करने के जरूरत है एक्षिन्स लेने के जरूरत है तो आएए देखते हैं आज हम लोग मे की गाइजन्स का ये वला अपिसोड बेल बटन को जरूर दबा दीजेगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन होंगी वो आपका सहाँ जाएगी तो सब्सक्राइब कीजेगा अभी मेरे चैनल को The Power of Tarot ये जरूर खीजेगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो चलिए हम शुरू करते हैं आपका आज का वीडियो और आज हम बात करेंगे मे की गाइजन्स की जैसे मैं आपको भी बत्ता हमेशे की तरहाँ आज हमारे पास two piles है आज हम बात करेंगी दो पाइल की पहली पाइल है Lord Ganesha की और सेकनलं है शृ कृष्णकी तो गधनेशा और इसमें से कोई भी दो पाइल मेंसे जो भी आपको अच्छी लगे जो भी आपपो सॉटेबल लगते हैं आप अपने लिए वो抹्म अरो करो सुटके आप Tschuriya कार चोन कार चोन सकते हैं उरो के सिर देगते हैं कि अपकद मे क्या है देख छिए चुर्ण करते है तो ठाड रिछने तो चुना कार चोन है अजया तो आपकेली के लिए चाह लेकर आयाया है तो पहले इसके लिए पर बोड चुके हैं और हम इंतजार कर रहे हैं कि हमें उसके उपर कैसे काम करता है और कैसे हम लोगों को अच्छे रिजल्स लेने हैं तो मुझे लगता है कि में के महीने में आप अपने उसी पुराने रुके हुए काम को बहुत सारे आसी चीज़े जो रुकी हुई होगी या उसके उपर आप अपर अपर कर सकते हैं तो मुझे लगता है उसके उपर आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा भी भी तो मुझे लगए कि आपको खोल देनी जाहिए यानिकि अगर आपको थोड़ा सा थाम्स देनी के लिए टाइन चाहिए अगर अगर सोचने का समय चाह रही है तो आप सोचने का समय मेंक आपके लिए बहुत अच्छा है आप अपनी चीजों को जैसे प्लान कर रहे हैं उसको करें कि आपके लिए best options किया हो सकते हैं best steps क्या हो सकते हैं लेकिन थोड़ा सा health को लेकर थोड़ा सा छेंतित हो सकते हैं यानि कि किसी भी चीज़ को लेकर वह है उल्थ हो या कोई और अगर mental जो है mentally मुझे लगज़ा कि कही ने कही आप थोड़ा सा anxiety एक पीस तो कही नगी तो अपको बहुत ज़रूरी होगा कि अपने बहुत स्ट्रॉंग बन के कोई भी काम का डिसेजन जो ईजरूरी है या कि अगर ऐसी चीज़ जो पास्ट में स्टोर्न मावां और निगा एंग अदिक नियाघना लिए वह कम करते हैं कि अपले टो से डिल चाहिए सबस्तों से डिल कर छहायHz? और अपने आपने अपको निव चीज हों के लिए वियाभना करना चाहिए एक अपने लेकिन हम लोग जा नहीं पाते हैं तो कुछ ऐसी जरूर दिखाई दे दे रहे हैं तो कुछ ऐसी जरूर दिखाई दे दे रहे हैं अगर चोटे-मोटी डील्स करनी है चोटे-मोटी काम से जाना है तो वह जरूर आप चले जाए लिगा अगर मैं बोलू थोड़ा सा महनत और स्ट्रगल का जरूर यह वला पीरिट हो सकता है सोच विछार की एक्षाल लेने का पीरिट हो सकता है अब देख लेए कि आपके लिए और एकल कार्ट करा कहा हैं तो मुझे लफते हैं कि आपको बैलन्स यहाँ पी कार्ट दिखारे हैं कि आपको बैलन्स होने की जरूरत है, आपको spirituality और physicality को बैलन्स करना होगा, यानि कि जो भी आप thought process के साथ चाल रहे हैं, जो भी आप काम करना चाहते हैं, उसे बैलन्स हो करें, जादा एमोशन हो कर नहीं, जादा प्राक्टिकल हो कर नहीं, और जिन चीजों के आप answers चाहा रह में कुछ भी ऑन पर ऑजिदिकल लाइफ में पर और बुरी के लिए होता है, वह तो अच्छी बहु अच्छा हो सकता है और अपनी निखली बहाँ निकले हैं, आपको लगता है कि इस तीस से बहा निकलूंगा यानि कि अगर आपको लगता है कि मैं अगर इस चीजसे बहा बहार से लिए इक लिए किया बन्य बदा हैं कि चीजा आपकी तुदश tipping? यारि आपको तोड़ा से लोगा कुछ के अठते एंड निकलना पड़ेगा यानिक क्या स्टास करना पड़ेगा अपनी है कि अप के महीने में कुछ च्छा के लिए कर सकते हैं तो चलिए यह तो मेहीना, जिन लोग इफस्स पाइल चूज किया था उनके लिए चलिए बात करते हैं जिनोंने सेकंड पाइल चूज के यानि कि जिनोंने श्रीकृष्ण का काड़ चूज किया था आपके यह लिए मेहीने मेहीने क्या गाइदन्स है सबसे पहले देखते हैं मारे चैरुकाज से बता रही है कि किसी चीज को लेकर आप ख्लेर नहीं है कि यह काम होगा या नहीं होगा यह अंदर के थोट्स जो है वो नेगटिव थोड़ से परिशान कर रही है तो मुझे लगता है कि आपको निकलना बहुत ज़रूरी है जब तक आपने फिर से बाह नहीं निकलेंगे जब तक आप चीजों को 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 जब तक खत्म नहीं होंगी तब तथ नई रहे नहीं होंगे तो आप जितने भी अपने युखेकल्स हैं जितने भी हो उन्ट्राफ आप सामझते हैं आपको किसी काम कोदी कर देंक हैं रख्योन के अपको नएब नहीं करनाया, भर पत्पकर सकते लिए वयकिते हैं वह रहाँ पराणी का महें आपकानाया, यण सब टाजय हो सकते हैं अगर आप कुछ इन्वेस करना चाहते हैं जो आपको कुछ नए काम करना चाहते हैं प्रॉपटी के लिए कुछ लग्जरी के लिए तो मुझे लग्टाइब कर रहे हैं आप किसी ऐसे इंसान को मिल सकते हैं जो इनसान बहुत प्राक्टिकल हो और जिसका एक और अधा होगा you aap kopa led पर लिए और जो आपको को छी गाइडिंस भी दे ले सकता है जो आपको छी चुछ अब दे सकता है या कुछ अच्छे लोगों से आपकी मुला कातो को सकते हैं बहीं 10 कि 70 कि 7 महीने में यह भी रिखाई दे रहा हैं कुछ आप को आपको आयेगे सकते हैं कुछ अछे हैं इसे इसे बहुत सकते हैं जिनके साइडियास बहुत अच्छे होते होते हैं जो लोग गाँ धैसा है'! belum, जो थी स्वाइडियेः, हाँ अगर वी घड़ीपिछ सृटल्का बहुत सावर करना थायो स कांस्फीज करते हैं, नोग भी धार हनो को क्या। और आपको लगता है कि आपको 100% वो चीज चाहिए तो मुझे लगता है कि शार 90% आपको चीज मेलेगी लेकिन उसका मतलग यह है कि अगर आज आज आप 90% से खुश होते हैं तो आगे जाके वो 100 से भी जादा आपको स्किल्ग्स मेलेंगे तो करीबर किसी चीज को लेकर हमें अपना point of view बदलना पड़ता है हमें अपने thought process बदलने पड़ते हैं तो जरूर बदलेगा क्योंकि आज अगर हम थोड़ा सा अपने में बदलाव लेकर आएंगे तो आने वाले टाइम में हम अच्छी चीज़ों को ग्रेंड कर पाएंगे जरूर आप अच्छा कर पाएंगे थोड़ा बैलन्स रहिएगा अगर spirituality और कैते हैं कि physicality को अगर हम बालन्स रखे तो हम बहुत सभी decisions ले सकते हैं तो भभी मुझे दिखाई दे रहा है और बोल्ड होने के लिए कहा जा रहा है यान कि be bold and make the first move यान कि दरने की जरूरत नहीं है जो भी काम करना चाहते हैं बिंदास बेजिजा कोगर करिएगा आगे बढ़ेगा क्योंकि आपके बहुत पावर है बहुत श्रक्ति है बहुत स्ट्वेंथ है और उस्ट्वेंथ को आप अगे बढ़ेगा अपने काम को करिएगा आपको रिजल्स जो है वो बैटर ही मिलेंगे तो कहीं नहीं जीत जो है वो आपकी दिखाई देए और किसी भी चीज में अपने आपको रोक रही है या किसी चीज के लिए अपको रखता है कि आपको करना चाहिए कि नहीं या और आपके लिए जीत आपकी है तो आपके बढ़ियेगा और मही का महीना आपके लिए कुछ अच्छी चीज़े अच्छी चीज़े अच्छी बूद लेकर आ रहा है जो चीज़ आपके काम अभी तक नहीं हुए थे मुझे लेकर आपके बन सकते हैं तो एक तरह से विन-विन सिच्छी जए हो आपके मेके महीने की दिखाई दे लिए है तो दर्शको ये तू था हमारा मेके महीने की गाइड़न्स जैसे के मैं शुरू में भी बोला कि मेरे चैनल को सब्स्क्राइब जुरू कीज़ेगा और लाइक जरूर किज़ेगा अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो आप आपसे में इजाज़त चाती हूँ और बहुत जल्दी हम ऐसा ही वीडियो फे लेकर आएंगे तब तक आप आपना खयाल रखिएगा और मास्क जरूर बहनेगा जब भी आप किसी फीर भार इलाके में जाते हैं और अपने सेहत का ख्यान रखिएगा थैंक यू सो मच पर वाशिंग माई वीडियो